एक दिन प्रातःकाल महाराज शौच से निवृत्त होकर मोटर मार्ग की दीवार पर बैठे थे। इतने में बालक नाम के एक बाबा ने आकर उन्हें प्रणाम किया। बाबा बोले, क्या तकलीफ है? बालक ने बताया कि कल रात से वे पेट दर्द से पीड़ित हैं। बाबा ने अपने शौच के लोटे से बचा हुआ जल उन्हें पीने को दिया और इधर उधर दौड़ाया। थोड़ी देर में उनका दर्द जाता रहा। उसी दिन महाराज के साथ आए हुए पंडित मामा के पेट में भी दर्द हो गया। बाबा ने तुरंत उन्हें रैमसे अस्पताल नैनीताल में भर्ती करवा दिया और दिन भर दर्शनार्थियों को उनकी कुशल पूछने अस्पताल भी भेजते रहे। एक भक्त ने उनसे पंडित मामा के उपचार में भेदपूर्ण व्यवहार का कारण पूछा। बाबा बालक बाबा के संबंध में बोले, जिसको देखने वाला कोई नहीं होता, उसकी देखभाल भगवान करता है। पंडित संपन्न आदमी है, वो अच्छा इलाज चाहता है और लोगों की सहानुभूति की इच्छा रखता है।